Hey everybody, once again welcome back to my youtube channel, जहां पे आपको मिलता है मास्टर ऑफ सोशल वर्क से जुड़ा हुआ बहुत सारी जानकारियां। तो दोस्तों, आज जिस वैकेंसी के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ वो है बहुत खास खास इसलिए क्योंकि ये एक गवर्नमेंट जॉब है और ये आया है आंध्र प्रदेश के अंदर। और यहाँ पे आपको मिलेगा काउंसलर जॉब और यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपको पता ही है एम एस डब्ल्यू क्योंकि मैं बात करती हूँ एम एस डब्ल्यू की। तो चलिए देखते हैं डिटेल में फुल एडवर्टाइजमेंट को और समझते हैं अच्छे से। This is the advertisement which is published by the official website of the government and it is under the NHM program, National Health Mission. This is advertisement which is written here in Telugu language. If you know Telugu, you can understand well. But as per my knowledge, जितना मुझे तेलुगु आता है उसके हिसाब से मुझे यहाँ पे लग रहा है कि यहाँ पे लास्ट डेट यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मई 2021 है और आपको अप्लाई करना है ऑफलाइन। तो चलिए देखते हैं कि कौन सी वैकेंसी है जिसको एम एस डब्ल्यू वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो guys, this is the only platform where you will get the job vacancy related to MSW. So if you not subscribe, जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं कि क्या है। ये वैकेंसी आया था आपको 21/5/2021 को और यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत सारा है। अगर आप और भी एलिजिबल क्राइटेरिया में आते हैं अदर वैकेंसीज़ के अकॉर्डिंग तो आप उसको भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, मैं बात करती हूँ एनएचएम की और एमएसडब्ल्यू की, तो मैं उसके बारे में चर्चा करूँगी। तो यहाँ पे नंबर फिफ्थ नंबर वैकेंसी आपको दिख जाएगा जो दिया हुआ है RMNCH counsellor post की, और यहाँ पे आपको RMNCH के अंदर ही यह जॉब वैकेंसी है और नंबर ऑफ वैकेंसी सिर्फ एक है, only one post in for this vacancy. And if you look after the salary and remuneration, then it will be the 18,066 rupees per month. Now I will look after the eligibility criteria, यानी कि अब हम मैं देखूंगी कि आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है काउंसलर पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे काउंसलर पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो दिया गया है master degree in social work, public health, administration, psychology, sociology, home science, hospital and health management, and must have computer operating skill, MS Office, and the seat is reserved for female candidate. Here it is written. मतलब कि अगर आपने एमएसडब्ल्यू कर रखा है, मास्टर इन सोशल वर्क कर रखा है और आप एक फीमेल हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। मुझे लगता है कि जिस तरह से इसमें क्राइटेरिया बनाया गया है कि एमएसडब्ल्यू होना चाहिए, साथ ही फीमेल कैंडिडेट होना चाहिए, और यहाँ पे अंत में दिया हुआ है कि पर्सन विथ हैंड डिसेबिलिटी यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड, यानी कि अगर जो फिजिकली हैंडीकैप्ड हो, फीमेल हो और एमएसडब्ल्यू कर रखा है, ऐसे शायद बहुत कम ही कैंडिडेट होंगे जो अप्लाई करेंगे। मुझे लगता है कि जो अप्लाई करेगा उसका ये जॉब होना फिक्स है। Now I will look after the other eligibility criteria, that is the age limit. Here age limit is given that 18 to 45 years, यानी कि आपका उम्र 18 से 45 साल होना चाहिए। कब? 1 जुलाई 2021 के अकॉर्डिंग ये कैलकुलेट किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे टोटल मार्क्स का वेटेज दिया गया है 100 मार्क्स को लेके, जहाँ पे आपको जो पिछले क्वालिफिकेशन है उस पे जो मार्क्स दिया गया है, वेटेज दिया गया है, वो 75 मार्क्स दिया गया है। वही आपके नंबर ऑफ ईयर वेटेज आपके, जैसे कि आपने कोई वर्क एक्सपीरियंस है उसके अकॉर्डिंग दिया गया है। साथ ही दिया गया है आप अगर किसी जॉब वैकेंसी में हैं तो किस तरह से, अगर आपने ट्राइबल एरिया में काम कर रखा है तो उसका अलग वेटेज है, रूरल एरिया में कर रखा है तो उसका अलग वेटेज है और अर्बन एरिया का अलग वेटेज है। जैसा कि यहाँ पे लग रहा है जैसे स्टेज ऑफ डिफ़िकल्टीज लेवल जैसा, अगर ट्राइबल एरिया में आपने कर रखा है 6 मंथ तो आपको 2.5 मार्क्स मिल रहे हैं, वहीं रूरल के लिए 2 मार्क्स एंड अर्बन के लिए 1 मार्क्स। यानी कि ट्राइबल एरिया में with respect to urban area काम करना ज़्यादा टफ माना जाता है, इसलिए यहाँ पे मार्किंग सीधे 2.5 गुना ज़्यादा दिया गया है। तो इस तरह से आपके सारे मार्क्स का कैलकुलेशन होगा और आपको अप्लाई करना है। तो गाइज हमने यहाँ बात की एक अच्छे से पोस्ट की जो कि एम एस डब्ल्यू वाले अप्लाई कर सकते थे, जो कि था R M C N C H counsellor की। और आपको जो लोग नहीं जानते उनको बता दूँ RMNCH क्या होता है। तो RMNCH होता है reproductive, maternal, newborn and child health. इसको लेके आपको काम करना है। तो ये काफ़ी अट्रैक्टिव पोस्ट है वीमेंस के लिए, तो I hope आप इसको ज़रूर अप्लाई करेंगे। गाइज ये अनंतपुरम डिस्ट्रिक्ट का ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि गवर्नमेंट का वेबसाइट है, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जहां से आप डायरेक्ट नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि इसको कैसे अप्लाई करना है। गाइज मुझे तेलुगु कम आती है, थोड़ी बहुत आती है, उसके हिसाब से मैंने आपको बताया है, आप इसको खुद से समझ लीजिए। और यहाँ पे मैं एक और बात करना चाहूँगी कि बहुत सारे व्यूअर्स की तरफ से मुझे टेलीग्राम पे ऐसे मैसेज आ रहे हैं जैसे कि मैं जॉब दे रही हूँ। दोस्तों मैं जॉब नहीं दे रही हूँ, मैं जॉब वैकेंसी से जुड़ा हुआ इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ कि आपको कहाँ पे ये वैकेंसी निकला है। That's only, I am only a, only a person which is informing you, not giving the job. So ये आप क्लियर कर लीजिए कि मैं जॉब नहीं दे रही हूँ, मैं यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रही हूँ जॉब का। तो इसको आप क्लियर कर लीजिए। और आपसे मिलना बात करना बहुत अच्छा लगता है। आप इसी तरह से मेरे चैनल के साथ बने रहिए। Thank you guys.